भाया नमस्ते इस बार जो आपके यहां उप्चुनाव होनी है रानी गंज यह इमाम गंज विदान सभा में तो इस बार भाया क्या मुद्दा होनी चाहिए यहां विकास अच्छा से हुआ है क्या क्या काम नहीं हुआ है यह होस्पीटल है सरकारी कौन यह वला यह सरकारी हुस्पीटल है यह तो लग रहा है खंधर बन गया है यह अंग्रेज की जवाना का हुस्पीटल है क्या कि इस पर जमकी यहां तो भी तो माजी जी केंद्रिय मंत्री है तो वह भी इस पर ध्यान नहीं दिये है अच्छा तो इस बार क्या लग रहा है कि मतला तिर को और यहां जो बीद्यारले सब है सरकारी बीद्यारले उसमें परहाई होता है खुब अधिया से एक और बतला यह कि जैसे कि अभी सराब के लेकर कर बहुत सर्चा है तो सराब बंदी मतलब है यहां गली-गली में मिलता है लेकिन हमारे सरकार तो कहते हैं कि शराब बंदी किये हुए है और खेती बारी इधर खुब बढ़िया होता है और रोड एक दाम हर जगर टकाटक है हम नहीं है अनुकि आपके घर के तरफ रोड नहीं है तो फिर इतना दिन से बहुत करते हैं तो फिर उस पर जो है और रोजी रोजगार के यहां बढ़िया ब्यवस्ता है सब लोगी यहीं कमाते हैं कि बाहर जाते हैं कमाने तो कहने का मतलब है कि इस बार मतलब सरकार वही रहेगा या चेंज करना है चेंज होना चाहिए लेकिन बार बार तो देखते हैं बिहार के लोगों को कि जो आना पांच साल तक गारी बगते हैं सरकार को और फिर लास्ट में उसी को भोट करके फिर उसी को सात्ता दे देते हैं है ना तो इस बार क्या प्लानिंग है कि अधिया जाएगा चेंज किया जाएगा है बहुत बड़ी है